Hello friends, welcome to my channel online learning website. दोस्तों क्लास टेंथ के इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री में एक्सरसाइज 8.1 हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं। जिसमें पहला क्वेश्चन ये है कि ट्रायंगल ए बी सी दिया है, जिसमें कि हमें sine A, cos A, sine C और कॉस सी की वैल्यू फाइंड करनी है। सेकंड क्वेश्चन में हमें tan P minus cot R, third में कॉस ए टेन ए निकालना है, फोर्थ क्वेश्चन में साइन ए और सेकंड निकालना है, फिफ्थ क्वेश्चन में हम लोग को सेक की वैल्यू दी है और ऑल अदर ट्राइग्नोमेट्रिक रिलेशंस को फाइंड करना है, रेशियोज को। एंड सिक्स क्वेश्चन में हम लोगों को कैलकुलेट करना है एंगल ए बराबर एंगल बी शो करना है। Question number seven, question number eight. तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो देन सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन फर्स्ट सॉल्व करेंगे, जहाँ पर यहाँ पर आपको एक ट्रायंगल शो हो रहा है, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि पी सी वैल्यू जो है वो सेवन सेंटीमीटर दिया है, ए बी हमारा यहाँ पर ट्वेंटी फोर है सेंटीमीटर, और आपका हमें पहले ए सी फाइंड करना होगा। तो हम लोग यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम लगा देंगे। पाइथागोरस थ्योरम हमारे ये कहती है कि जो हमारा हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर है वो सम होगा टू अदर साइड का। तो यहाँ पर हम अप्लाई करते हैं तो सम ऑफ ट्वेंटी फोर का स्क्वायर फाइव सेवेंटी सिक्स, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन। अब फाइव सेवेंटी सिक्स में हम लोग ने ऐड किया फोर्टी नाइन, तो वैल्यू आई सिक्स ट्वेंटी फाइव, जो कि हम लोग जानते हैं कि सिक्स ट्वेंटी फाइव जो है वो ट्वेंटी फाइव का होल स्क्वायर होता है। अब हमारे पास इस ट्रायंगल में तीनों डायमेंशंस जो हैं वो आ चुकी हैं, ट्वेंटी फोर, सेवन और ट्वेंटी फाइव। हमें एंगल ए से पूछ रहा है यानी साइन ए। साइन ए हम लोग जानते हैं कि परपेंडिकुलर अपॉन साइन ए जो होगा हमारा वो हमारा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज होगा। तो परपेंडिकुलर की वैल्यू है सेवन, हाइपोटेन्यूज है हमारा ट्वेंटी फाइव। फिर नेक्स्ट कॉस ए की बात करते हैं तो कॉस में हमारा हो जाएगा बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, बेस हमारा ट्वेंटी फोर, हाइपोटेन्यूज की वैल्यू हमारे ट्वेंटी फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास जो डायमेंशन है वो ऑलरेडी दी हुई है, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव, सेवन, ये हमारा नाइन्टी डिग्री है, तो यानी ये हमारा हाइपोटेन्यूज हो गया, ये परपेंडिकुलर हो गया और ये हमारा बेस हो गया। इसके बाद अब हम लोग हमें एंगल सी की मदद से करना है, तो एंगल सी पे ध्यान देंगे तो एंगल सी के सामने ये हो गया परपेंडिकुलर और ये हमारा हाइपोटेन्यूज है। साइन सी निकालना है तो साइन सी हम जानते हैं परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो परपेंडिकुलर वैल्यू हमारी हो जाएगी ट्वेंटी फोर और हाइपोटेन्यूज की वैल्यू हो जाएगी ट्वेंटी फाइव। सेकेंड में कॉस सी, कॉस सी की बात करते हैं, दिस वन कॉस सी, तो ये हमारा हो जाएगा, देख सकते हैं कॉस सी में हम लोग यूज़ करते हैं बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो बेस की वैल्यू है सेवन, हाइपोटेन्यूज हमारा twenty five, तो seven upon twenty five is the right answer. Next question की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे हमसे पूछा जा रहा है tan P minus cot R की वैल्यू, टेन पी और कॉट आर की वैल्यू। तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए थर्ड डायमेंशन, तो यहाँ पे थर्ड डायमेंशन में नहीं पता है तो हम लोग यहाँ पे लगाएंगे पाइथागोरस थ्योरम। अब यहाँ पे देखते हैं तो नाइन्टी के सामने हमें मिल रहा है हाइपोटेन्यूज थर्टीन, यानी वन सिक्सटी नाइन, फिर ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, और फिर हम लोग वन सिक्सटी नाइन में से वन फोर्टी फोर माइनस कर देंगे तो आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, यानी ये हो जाएगी डायमेंशन फाइव। अब हमारे पास तीनों डायमेंशन आ गई हैं। अब हम लोग क्या कर देंगे, ईजिली जो है ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो लगा लेंगे। तो टेन पी है, तो टेन पी का मतलब यहाँ पर इस वाले एंगल देंगे, जब पी पूछा जाएगा तो पी के सामने देखेंगे तो ये हमारा परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये हमारा हाइपोटेन्यूज हो जाएगा और ये हमारा बेस हो जाएगा। और जब आर से पूछा जाएगा, जब आर से अगर आपसे पूछता है तो आर के सामने फिर ये आपका परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये बेस हो जाएगा और ये हाइपोटेन्यूज हो जाएगा। इतना हमें ध्यान रखना है। तो जब बात की जा रही है टेन पी, टेन पी का मतलब हमारा आपका, आपका परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर वैल्यू हमारी यहाँ से फाइव है और बेस हमारा कितना हो गया ट्वेल्व। पूछा जा रहा है कॉट आर की वैल्यू, कॉट आर यहाँ से अगर हम देखेंगे तो ये आपको आर दिखाई देगा, तो यानी आपका ये परपेंडिकुलर हो गया ट्वेल्व, बेस हो गया फाइव। तो इसका हमें उल्टा करना होगा, यानी बेस अपॉन परपेंडिकुलर, यानी five by twelve is the answer. फिर देन हमसे रिलेशन से पूछा है कि tan P minus cot R की वैल्यू क्या होगी, तो आप यहाँ पे दे सकते हैं फाइव बाई ट्वेल्व और फाइव बाई ट्वेल्व, यानी right answer is zero, zero is the right answer. Next question में ये कह रहा है कि साइन ए की वैल्यू दी हुई है थ्री बाई फोर और कैलकुलेट करना है कॉस ए और टेन ए। तो हमें यहाँ पे साइन ए दे दिया है, यानी ये परपेंडिकुलर हो गया तो ये हाइपोटेन्यूज हो गया, ये परपेंडिकुलर, ये बीस, ये बेस हो गया। और यहाँ पर साइन ए की वैल्यू दी है, साइन ए की वैल्यू जो होती है वो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज होती है, यानी ये हो जाएगा थ्री, ये हो जाएगा फोर। फिर पाइथागोरस हम लगा देंगे सिक्सटीन का स्क्वायर माइनस नाइन, यानी आपका यहाँ पर हो जाएगा ए बी आपको मिल जाएगा। लेकिन हमें यहाँ पर ए बी जो वैल्यू मिल रही है वो हमारी मिल रही है रूट सेवन, रूट सेवन मिल रही है, तो हम लोग ए बी की वैल्यू लिख लेंगे रूट सेवन। अब आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पर कैलकुलेट करना है कॉस ए, तो ये हमारा थ्री हो गया था, ये फोर हो गया था और ये हो गया था रूट सेवन। जब आपसे रिस्पेक्टिव ए पूछ रहा है तो ए के रिस्पेक्टिव पूछ रहा है तो कॉस हम लोग जानते हैं कि साइन में परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है और कॉस में आपका बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है। तो बेस की वैल्यू हमारी रूट सेवन हो जाएगी, अगर किसके रिस्पेक्टिव ए के रिस्पेक्टिव तो base root seven upon hypotenuse हमारा रूट सेवन बाई फोर। इसे जब टेन की बात की जाए तो परपेंडिकुलर अपॉन टेन की वैल्यू बात करेंगे तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस यानी three by three by root seven. तो इस तरह से हम वैल्यू निकाल लेंगे और हमारा ये आंसर आ जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, जहाँ पर देख सकते हैं आपको एक रिलेशनशिप दिया, तो यहाँ पर रिलेशनशिप दिया है तो इसको हम रेशियो में चेंज कर लेंगे, यानी कॉट ए की वैल्यू जो दी है वो हो जाएगी एट बाई फिफ्टीन, इसको टेन ए में कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा फिफ्टीन बाई एट। तो हम यहाँ पे जानते हैं ए है तो यानी ये परपेंडिकुलर हो गया, ये हाइपोटेन्यूज हो गया, ये बी बेस हो गया। तो इसके अपोजिट हम लोग बताया जैसे कि कॉट ए की वैल्यू हमारी अगर है एट बाई फिफ्टीन तो इसका अपोजिट हो जाएगा टेन ए की वैल्यू हो जाएगी फिफ्टीन बाई एट और टेन ए हमारा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी ये हो जाएगा फिफ्टीन और ये हो जाएगा एट। पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, पाइथागोरस थ्योरम के स्क्वायर थ्योरम से फिफ्टीन स्क्वायर दो सौ पच्चीस प्लस एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, यानी हमारे यहाँ पर जो वैल्यू हो जाएगी वो आपकी सेवनटीन आ जाएगी। यानी अब हमारे पास सारी डायमेंशन आ गए, ए सी आ गया सेवनटीन एंड फिफ्टीन और एट। देन ये हमारा एट हो गया, ये फिफ्टीन हो गया और ये सेवनटीन हो गया। अब हमारे पास तीनों डायमेंशन है, तो अब हम लोग ईजिली जो है वो सारी वैल्यू फाइंड कर सकते हैं विद रिस्पेक्ट टू। तो पूछा जा रहा है साइन ए के रिस्पेक्ट, तो साइन ए अगर ये है तो ये परपेंडिकुलर हो गया, ये हाइपोटेन्यूज हो गया, यानी ये रूट फिफ्टीन था और ये हमारा रूट, ये हमारा था सेवनटीन परपेंडिकुलर। नेक्स्ट है सेक ए। सेक ए हम जानते हैं कि कॉस ए का अपोजिट होता है, तो कॉस ए में हमारा जो होता था वो बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज होता था, यानी बेस एट था और हाइपोटेन्यूज हमारा सेवनटीन था, एट अपॉन सेवनटीन होता है। लेकिन यहाँ पे पूछा जा रहा है पहले आपकी वैल्यू सेक ए की, तो इसका जस्ट हमें उल्टा कर देना, एट अपॉन सेवनटीन का उल्टा सेवनटीन बाई एट। तो दीज आर द आंसर जो कि हम लोग आसानी से फाइंड कर सकते हैं जब हम लोग एक बार ट्रायंगल को समझ चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, जो कि बहुत ही आसान है, जिसमें आप देख सकते हैं सेक थीटा वैल्यू दे दी है, इसका अगर हम लोग उल्टा करेंगे तो कॉस थीटा हमारा होता है twelve by thirteen, base upon hypotenuse, base हमारा है आपका ट्वेल्व, हाइपोटेन्यूज है हमारा थर्टीन। तो पाइथागोरस हम लगाएंगे, thirteen square one sixty nine होता है, माइनस वन फोर्टी फोर यानी आपका ट्वेंटी फाइव, यानी वैल्यू हो जाएगी फाइव, ये दे सकते हैं फाइव। तो यानी आपको हमारे पास वैल्यूज तीनों आ गई थर्टीन, ट्वेल्व एंड फाइव।
अब सिंपल आप पाइथागोरस थ्योरम यूज़ कर सकते हैं और ऑल अदर ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो हम लोग आसानी से फाइंड कर लेंगे। तो ए सी अगर आप देख रहे हो तो ए सी हो गया थर्टीन, ए बी हो गया ट्वेल्व और ये हो गया फाइव। ये हो गया सेक की वैल्यू, कॉस की वैल्यू इसकी जस्ट अपोजिट हो जाएगी जैसे कि बताया था आपको, twelve by thirteen. Sine theta निकालेंगे तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज यानी फाइव बाई थर्टीन, कॉस से इसका उल्टा कर देंगे थर्टीन बाई फाइव। इसलिए जो होगा हम लोग रिलेशनशिप फाइंड कर सकते हैं अगर हमें डायमेंशन जो है वो सब पता था। यहाँ देख सकते हो sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, cosec theta, अगर तीनों डायमेंशन पता है ट्रायंगल की तो हम आसानी से उसको फाइंड कर। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक ट्रायंगल नजर आ रहा है ए बी सी और यहाँ पर पॉइंट डी है, ये 90 डिग्री दिया हुआ है और यहाँ पर आपसे ये कहा जा रहा है कि कॉस ए की जो वैल्यू है और कॉस बी की वैल्यू जो है वो इक्वल है और साथ ही साथ हमें शो करना है कि एंगल ए और एंगल बी बराबर भी होंगे। तो अगर आप इस ट्रायंगल को ध्यान से देखें तो यहाँ पे आपको नाइन्टी, नाइन्टी डिग्री नज़र आ रहा है और 90 डिग्री है तो दैट मीन्स ये जो लाइन है ये आपके दोनों में कॉमन होगी। तो कॉस ए की वैल्यू हम लोग अगर निकालते हैं तो आपकी कॉस ए जैसे कि हमें पता है कि बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है, तो बेस अगर हम ए डी ले रहे हैं तो अपन हाइपोटेन्यूज ए सी, इसी प्रकार इसके रिस्पेक्टिव में B D upon B C, ये हमारी इक्वेशन नंबर वन हो गई। तो यहाँ पे देखेंगे एंगल भी इक्वल हो गया और इसके रिस्पेक्टिव तो यहाँ पे ये प्रूफ हो गया कि एंगल ए बराबर एंगल बी होगा क्योंकि let us extend A C to P, A C to P and P such that B C बराबर सी पी। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस डायग्राम में इसको हमने एक्सटेंड किया तो यहाँ से एक्सटेंड किया तो यहाँ से ये क्लियर आउट होता है कि ए सी बराबर A C equal to C P. तो दैट मीन्स ये हमारे A C equal to C P हो गया, A C equal to B C है तो बी सी बराबर सी पी प्रूफ हो जाएगा। और साथ ही साथ यहाँ पे जो रिस्पेक्टिव वैल्यूज़ हैं वो पुट आउट करने पर हमें रिलेशनशिप मिल जाता है बी सी बराबर सी पी बाई कंस्ट्रक्शन। तो देन ये दूसरे साइड ये यानी सी डी जो है वो हमारा वो parallel to B P, corresponding angles interior angles भी इक्वल हो जाएंगे, कंस्ट्रक्शन के थ्रू ये साइड भी इक्वल हो गई। तो इसके थ्रू हम कह सकते हैं कि यहाँ पर ये एंगल दोनों बराबर हैं। सेकंड मेथड की बात करते हैं तो सेकंड मेथड में आप कह सकते हैं कि कॉस ए बराबर कॉस बी, तो यहाँ पर हम पाइथागोरस थ्योरम की जरूरत नहीं है, यहाँ पे हम लोग सिंपल रिलेशनशिप वैल्यू पुट कर देंगे। कॉस ए हमारा बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो base upon hypotenuse, base upon hypotenuse, और यहाँ पे अगर आप ध्यान इसको हमने बी डी उधर कर दिया, ए सी को ऊपर कर दिया, तो A D upon B B D और ए सी अपॉन बी सी, इसको हमने रिस्पेक्टिव के मान लिया। तो यहाँ से ए डी वैल्यू निकल गई के बी डी और ए सी निकल गई के बी सी और बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम यहाँ पे हम दे सकते हैं सी डी स्क्वायर की वैल्यू और दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दिया हमने, के कॉमन ले लिया तो के की वैल्यू वन प्रूफ हो गई। तो पुट कर दिया तो यहाँ पे प्रूफ हो गया कि एंगल जो हो गया ए बराबर एंगल बी के। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन में जहाँ पर कॉट थीटा की वैल्यू दी है ऑलरेडी, कॉट थीटा दिया है सेवन बाई एट। तो हम जानते हैं कि कॉट थीटा जो हमारा होता है वो होता है बेस अपॉन परपेंडिकुलर, तो यानी बेस सेवन हो जाएगा और परपेंडिकुलर हमारा एट हो जाएगा। पाइथागोरस हम लगा देंगे सेवन स्क्वायर फोर्टी नाइन और प्लस एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर। यह सेकंड मेथड यहाँ पर हम लोग देखते हैं सेकंड मेथड क्या किया गया। यहाँ पर जैसे कि कॉट थीटा दिया है तो यहाँ पर पाइथागोरस थ्योरम लगाई हमने और यहाँ पे जो वैल्यू आ गई वो ए सी की वैल्यू आ गई under root square root of one one three K. अब साइन थीटा लगा दिया तो एट अपॉन रूट, क्योंकि साइन थीटा हम जानते हैं परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है, तो eight upon root one one three. Cos theta हमारा जो होता है वो हमारा बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है, तो seven upon one one three. तो साइन थीटा मिल गया, कॉस थीटा मिल गया। अब यहाँ पे हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, तो यहाँ पर अगर ध्यान से देखते हैं तो यहाँ पे A plus B A minus B लग रहा है, यहाँ पर ए प्लस बी और ए माइनस बी यानी A square minus B square हो गया। यहाँ पर भी ए प्लस बी और ए माइनस बी यानी A minus A A square minus B square हो गया। और हम जानते हैं कि साइन थीटा वैल्यू निकाली eight upon one one three root, यहाँ वैल्यू पुट कर दिया, यहाँ पे कॉस थीटा की वैल्यू हमने यहाँ पर पुट कर दिया और इसको सिंप्लीफाई कर दिया। सिंप्लीफाई करने पर हमारी जो वैल्यू आ गई वो forty nine upon sixty four. Next देखेंगे तो कॉट स्क्वायर थीटा बराबर कॉट थीटा का होल स्क्वायर सेवन बाई एट का होल स्क्वायर यानी forty nine upon sixty four is the right answer. Next question तरफ बढ़ते हैं तो क्वेश्चन नंबर में यहाँ पे आप दे, दे सकते हैं यहाँ पे एक रिलेशनशिप दिया है और इस रिलेशनशिप की वजह से हमें ये वैल्यू जो है वहाँ पर चेकआउट करनी है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे थ्री कॉट ए बराबर फोर लिखा है तो इसको हम लोग कॉट ए बराबर फोर बाई थ्री ले सकते हैं और इसको टेन ए में कन्वर्ट करेंगे तो थ्री बाई फोर हो जाएगा, यानी ये थ्री हो गया, ये हमारा फोर हो गया। पाइथागोरस हम लगाएंगे तो नाइन प्लस सिक्सटीन यानी ये ए सी मिल गया फाइव। ये हम लोग यहाँ पर साइड फाइंड कर लिए। अब यहाँ से हम लोग वैल्यू फाइंड कर लेंगे, वैल्यू हम निकाल सकते हैं सभी रिलेशनशिप की, तो टेन ए निकाल सकते हैं, कॉट ए निकाल सकते हैं एंड सो ऑन।
तो यहाँ पे आगे देखते हैं, तो हमने यहाँ पे वैल्यू निकाल लिए और यहाँ पर हमने सिंपल वैल्यूज़ को पुट आउट कर दिया। तो यहाँ पर फाइंड करने पर वैल्यू आ रही है सेवन बाई ट्वेंटी फाइव। फिर सेकंड रिलेशनशिप में हमने वैल्यू पुट करी तो यहाँ वैल्यू आ रही है सेवन बाई ट्वेंटी फाइव। यानी रिलेशनशिप यानी वैल्यूज़ के देखा जाए तो दोनों वैल्यू जो है वो बराबर आ रही है, इसलिए इनके रिस्पेक्टिव वैल्यूज़ भी ये वैल्यू आपस में बराबर हो जाएंगे। क्वेश्चन नाइन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे एक ट्रायंगल है ए बी सी और यहाँ पर आपके रिस्पेक्टिव एक वैल्यू दी है, यानी वन अपॉन रूट थ्री दिया है। पाइथागोरस थ्योरम हम लगा सकते हैं वन प्लस थ्री फोर, यानी हो जाएगी वैल्यू टू। अब यहाँ पे तीनों डायमेंशन पता चल गई, अब रिस्पेक्टिव हम वैल्यू निकाल सकते हैं। और जब सी के रिस्पेक्टिव लेंगे, जब सी के रिस्पेक्टिव लेंगे तो हमारा ये आपका परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये बेस ये हाइपोटेन्यूज हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे सिंपल वैल्यू हम लोग को पुट आउट करते हैं। वैल्यू पुट आउट करने पर यहाँ पे वैल्यू पुट आउट करने पर तीनों डायमेंशन मिलने के बाद हम लोग यहाँ पे अब सिंपल साइन ए निकाल पाएंगे। One by two, cos A की वैल्यू हमारी root three by two, sine C की वैल्यू हमारी हो जाएगी root three by two, cos C की वैल्यू हमारी हो जाएगी वन बाई टू। यहाँ पे रिलेशनशिप में वैल्यू पुट कर देंगे, साइन ए की वैल्यू, कॉस सी की वैल्यू, कॉस ए की वैल्यू, साइन सी की वैल्यू। तो इसको सॉल्व करने पे हमें जो वैल्यू मिल रही है वो मिल रही है वन। सेकेंड में भी हम लोग पुट करेंगे कॉस ए की वैल्यू, कॉस सी की वैल्यू, फिर साइन ए साइन सी की वैल्यू, और ये वैल्यू मिल रही है हमें ज़ीरो। नेक्स्ट क्वेश्चन से बढ़ते हैं, question number ten. Question number ten में देख रहे हैं तो यहाँ पे एक ट्रायंगल है P Q R, P Q R, और इसके रिस्पेक्टिव हमें यहाँ पर एक रिलेशनशिप दिया है कि P Q plus Q R की वैल्यू दी है ट्वेंटी फाइव, और जहाँ पर पी क्यू दे दिया है फाइव, पी क्यू की वैल्यू दिया है फाइव, यहाँ P R plus Q R की वैल्यू दी है ट्वेंटी फाइव। तो हमें इस रिलेशन को ध्यान से देखना है कि P R plus Q R की वैल्यू ट्वेंटी फाइव दी है और पी क्यू की वैल्यू दे दी है फाइव दे दी है, और हमसे पूछ रहा है value sine P, cos P and tan P. So then हम लोग ईजिली यहाँ पर इस रिलेशनशिप को रखा और यहाँ से क्यू आर की अगर वैल्यू निकालते हैं तो twenty five minus P R आती है, जो कि हमें पी आर की वैल्यू नहीं पता है, तो हम मान लेंगे x twenty five minus x. फिर देन पाइथागोरस थ्योरम हम लोग अप्लाई कर देंगे और यहाँ से पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करने पर हमें एक्स की वैल्यू मिल गई थर्टीन, तो यहाँ से क्यू आर मिल जाएगा हमें ट्वेल्व। अब हमारे पास डायमेंशंस आ गई है, तो हम लोग सिंपल जो है ईजिली लगा सकते हैं साइन पी, कॉस पी और टेन पी। तो यहाँ पे आप दे सकते हैं आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन।
क्वेश्चन नंबर इलेवन में हमें क्या करना है, सेटिस्फाई करने हैं वैल्यूज़ को। यहाँ पे पहला पूछा रहा है कि जो वैल्यू ऑफ टेन ए होगा वो ऑलवेज लेस देन वन होगा। सेकंड, सेक ए की वैल्यू ट्वेल्व बाई फाइव है for the same value of angle A and third value की है कॉस ए की value is the abbreviation use for cosine of angle A and fourth की वैल्यू है cot A is the product of cot A and tan A. Fifth is the sine theta is equal to four by three. पहले क्वेश्चन जब हम लोग पढ़ते हैं जहाँ पूछा है कि टेन ए की value is always less than one, तो हम लोग यहाँ पर कंसीडर करते हैं एक ट्रायंगल ए बी सी जो कि राइट एंगल ट्रायंगल होगा। यहाँ पे ध्यान रखना है, राइट एंगल ट्रायंगल हम लोग बनाएंगे ए बी एंड सी। तो देन राइट एंगल ट्रायंगल आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ से टेन ए की वैल्यू हो जाएगी हमारी परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो यानी B C upon, B C upon A B. तो यहाँ पर टेन ए की वैल्यू हो जाएगी twelve by five. Twelve by five हम ये जान रहे हैं कि ये ग्रेटर देन यहाँ पर वन के है, तो देन हम ये कह सकते हैं कि जब ट्वेल्व बाई फाइव की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, दैट मीन्स टेन ए की वैल्यू जो होगी वो ग्रेटर देन वन होगी। So that tan A is tan less than A is one is not always true, so this statement is false. Second की बात करते हैं, यहाँ पर सेकंड दिया है सेक ए की वैल्यू दी ट्वेल्व बाई फाइव, तो यहाँ पर आप हम लोग लगा देंगे P B P upon H H B. Cos की वैल्यू जो होती है हमारी वो बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज होती है और सेक की वैल्यू हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस होती है, यानी हाइपोटेन्यूज ट्वेल्व और फाइव, ट्वेल्व का square one forty four plus twenty five, यानी ये वैल्यू हो जाएगी हमारी थर्टी। अब हमारे डायमेंशन आ गए, तो हम लोग अब वन फोर्टी फोर और फिर इजीली हम लोग यहाँ से क्लियर आउट कर लेंगे। एंड थर्ड में आप देखेंगे abbreviation, abbreviation use for cosine of angle A is cosec A. Next में हम लोग यहाँ देखते हैं तो क्वेश्चन थर्ड में abbreviation use for cosine of angle A is cosec A and cos A is the abbreviation use for cosine. तो ये ध्यान रखना है आपको, cosine for cos and cosine for cosec. And cot A is not the product of cot A and A is, is the cotangent of angle A, hence statement is false. Fifth में sin theta is equal to दिया फोर बाई थ्री, तो यहाँ पर हम ट्रायंगल सिंपल बनाएंगे four by four by three And using a Pythagoras theorem, Pythagoras theorem की मदद से हम लोग यहाँ पर इसको ईजिली वेरीफाई कर पाएंगे, क्योंकि हम लोग यहाँ पर जानते हैं, ये अगर हम टाइम बनाते हैं, ये हम लोग ए ले रहे हैं, ये वैल्यू बी है, ये सी है, तो साइन थीटा में हम लोग जानते हैं परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज होता है, तो ये परपेंडिकुलर वैल्यू हमारी हो जाएगी फोर, हाइपोटेन्यूज हो जाएगा थ्री, तो थ्री का स्क्वायर नाइन माइनस सिक्सटीन। यहाँ तो इस तरह से हम लोग देख सकते हैं स्टेटमेंट यहाँ पे फॉल्स हो जा रहा है। In right angle triangle hypotenuse is always greater than the remaining two side of therefore remaining two sides, therefore such value of sin theta is not possible, hence the given statement is false. Thanks for watching and sharing.